हमारा पहला एजेंडा ये है कि एनडीए गठबंधन जहां से भी लड़े हमारा प्रत्याशी जीत कर आए, चाहे वो अपना दल का प्रत्याशी हो, चाहे वो भाजपा का हो, चाहे वो हमारे राजभर जी की पार्टी का हो या संजय निषाद जी की पार्टी का हो। जो भी प्रत्याशी हमारा एनडीए गठबंधन चारों झंडे साथ लेके चल रहा है वो जीत कर आना चाहिए। हम एनडीए की मजबूती के लिए और समग्र उन्नति के लिए संकल्पित हैं। हमारे इसके प्रति हम संकल्पित हैं।
हमारे साथ अपना दल की राष्ट्रीय अध्यक्ष, भारत सरकार में केंद्रीय मंत्री और एनडीए की मजबूत सहयोगी अनुप्रिया पटेल साथ में है। कई बातें इनसे करेंगे। 2024 के चुनाव के मैदान में तमाम राजनीतिक पार्टियां कूद चुकी हैं। पॉलिटिकल बातें करें इसके पहले एक नई बात आजकल भारत सरकार में हो रही है, सांस्कृतिक विरासत की। ऐसा क्या काम हुआ है सांस्कृतिक विरासत को लेकर के आजकल आप लोग बहुत चर्चा कर रहे हैं? क्या कुछ विशेष काम किया है भारत सरकार ने, आपके मंत्रालय ने, दूसरे मंत्रालय ने, जो सांस्कृतिक विरासत, सांस्कृतिक धरोहर को आप लोगों ने आगे बढ़ाया है, क्या ऐसा हुआ है?
देश के माननीय प्रधानमंत्री जी लगातार एक बात कहते हैं कि विकास भी विरासत भी। देश को विकास के मार्ग पर आगे लेकर जाना है, साथ ही साथ देश की जो हमारी सांस्कृतिक विरासत है उसका संरक्षण, उसका पुनर्जीवन भी करना है। और इस दृष्टि से भारत की सरकार ने कई अहम कार्य किए। उसका मैं एक उदाहरण देना चाहती हूं आपको। भारत की आज़ादी में जनजातीय समुदाय ने बढ़ चढ़कर कुर्बानियां दी, लेकिन आज़ादी के इतने वर्षों ने जनजातीय समुदाय ने जो देश की आज़ादी के लिए किया उसका गुणगान कभी नहीं हुआ। हमारी सरकार में माननीय प्रधानमंत्री जी ने ये कहा कि हमारा जो जनजातीय समाज है वो हमारी संस्कृति का, प्राचीन संस्कृति का सबसे बड़ा पोषक है और इसलिए देश की आज़ादी में जो उनका योगदान रहा उसे हमें उजागर करने की आवश्यकता है। भगवान बिरसा मुंडा जी के जन्मस्थली उलीहातू जाने वाले देश के पहले प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी हैं। उनकी स्मृति में, उनकी यादों में एक म्यूजियम हमारी सरकार ने बनाया। और इतना ही नहीं, जनजातीय समुदाय में देश के कोने-कोने में बसे हुए तमाम आदिवासी समाज के लोग जिन्होंने देश की आजादी के लिए अपने प्राणों की आहुति दी, ऐसे दस संग्रहालय बनाने का निर्णय हमारी सरकार ने किया। तो हमारी संस्कृति को आगे बढ़ाने की, उसे संजोने की एक परंपरा हमने प्रारंभ की है और ये उसका एक सशक्त उदाहरण है।
अच्छा, ठीक है, आप सांस्कृतिक विरासत के जरिए मेरे ख्याल से आप जन जन तक या नीचे स्तर तक पहुंचना चाहती हैं, आम आदमी तक पहुंचना चाहती हैं। आप उत्तर प्रदेश से आती हैं और एक मजबूत सहयोगी दल है अपना दल, और ऐसा माना जाता है कि उत्तर प्रदेश में जो ये कहा जाता है मोदी मैजिक, योगी मैजिक, ऐसा क्यों न कहा जाए कि बिना अनुप्रिया मैजिक, बिना राजभर मैजिक, बिना निषाद मैजिक काम चलने वाला नहीं उत्तर प्रदेश में?
नहीं, देखिए, ऐसा है कि हम सभी चाहे
क्योंकि क्षेत्रीय दलों की भूमिका इतनी महत्वपूर्ण हो गई है, आप इसको समझ सकती हैं कि बिना आपके नैया पार नहीं होनी है। 2024 के चुनाव में भी बहुत मजबूत स्थिति में है, तो ऐसी स्थिति में आप अपने आप को कहाँ खड़ा पा रही हैं?
देखिए, हमारा एनडीए का गठबंधन एक परिवार के रूप में है, उसमें भारतीय जनता पार्टी के एक बड़े भाई के रूप में अपनी भूमिका है, अपना दल की एक पुराने सहयोगी के रूप में अपनी भूमिका है। हमारे दो अन्य सहयोगी पार्टी हैं, चाहे डॉक्टर संजय निषाद जी की पार्टी हो या माननीय ओम प्रकाश राजभर जी की पार्टी हो, ये एक तरीके का एक गुलदस्ता है, एक बड़ा परिवार है। जो परिवार एकजुट होता है उसकी ताकत भी बड़ी होती है। हम तीनों छोटी पार्टियां हैं, हमारा अपना प्रभाव क्षेत्र है, हमारा अपना मतदाता है, अपने समर्थक हैं। भारतीय जनती, जनता पार्टी का भी अपना एक व्यापक प्रभाव है और मुझे लगता है कि हम जब एक साथ आए हैं तो एक बहुत बड़ी ताकत बनी है और उत्तर प्रदेश की जनता इसे पसंद भी कर रही है। और इसीलिए आप देखिए कि हमारे दो सहयोगी तो खैर अब जुड़ रहे हैं, लेकिन अपना दल और भारतीय जनता पार्टी का गठबंधन पुराना है और हम चार चुनाव, दो विधानसभा, दो लोकसभा एक साथ मिलकर लड़ चुके हैं। जनता ने, मतदाता ने पसंद भी किया और बार-बार अपने विश्वास का बटन भी दबाया।
अच्छा अनुप्रिया जी, कहा जाता है, देखिए मोदी की गारंटी की बात चल रही है, तीन राज्यों में चुनाव हुए, आप लोगों ने अच्छा जीता बीजेपी ने, लेकिन जब आप उत्तर प्रदेश के पूर्वांचल की बात करती हैं जहां से आप आती हैं, हर बार आपको वहां पे डेंट लगता है, चाहे लोकसभा चुनाव हो, 2022 का विधानसभा चुनाव हो, सीटें आपकी कम हो रही हैं, तो आप वहां से आती हैं तो क्या मोदी मैजिक, मोदी गारंटी या आप लोगों का प्रभाव उस इलाके में वैसा नहीं चल पा रहा है जिससे इस तरह के नतीजे हैं?
मुझे लगता है कि
ऐसा क्या, कहाँ कमी रह जा रही है कि अब पूर्वांचल में आप लोगों को शिकस्त मिल रही है और उसको, उसको पूरा करने के लिए क्या कदम उठा रहे हैं आप?
नहीं, कहीं कोई, देखिए, कहीं कोई कमी नहीं है। आप ओवरऑल चुनाव का रिजल्ट देखिए, लगातार दो लोकसभा इलेक्शन, दो विधानसभा इलेक्शन, आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की सरकार को सबसे ज्यादा मजबूती अगर किसी राज्य से मिल रही है तो उत्तर प्रदेश से मिल रही है। पूर्वांचल के विकास के लिए लगातार हमारे राज्य की सरकार भी काम कर रही है, भारत सरकार की परियोजनाएं भी लगातार पूर्वांचल में पहुंच रही हैं, क्योंकि केवल हमारे उत्तर प्रदेश का पूर्वी हिस्सा नहीं अपितु पूरे देश के पूर्वी हिस्से में हमारी सरकार का ध्यान केंद्रित है कि ये विकास की दृष्टि से पिछड़ा हुआ है, इसमें हमें ज्यादा काम करने की आवश्यकता है। तो हमारा जो भी ये हिस्सा है, चाहे पूरे उत्तर प्रदेश की मैं तो बात करूं समग्र दृष्टि से, हमारे राज्य की सरकार में और हमारे केंद्र की सरकार में, मोदी जी की सरकार की योजनाओं में और योगी जी की सरकार की योजनाओं का लाभ जब पहुंच रहा है तो लोगों में विश्वास बढ़ा है। और 2024 के चुनाव में आप देखिएगा कि बहुत ही जबरदस्त परिणाम चुनावों में आपको उत्तर प्रदेश से मिलने जा रहे हैं।
जबरदस्त चुनाव परिणाम उत्तर प्रदेश से मिलने वाला है, इसका मतलब है कि आपको सीटें भी ज्यादा चाहिए इस बार। जितनी नहीं, देखिए जिस तरीके से आप मजबूत हो रही हैं, देखिए भारत सरकार में मंत्री है, मंत्री हैं और अच्छा परफॉर्मेंस है।
देखिए
देखिए परफॉर्मेंस एक बहुत आ, मतलब बड़ी चीज निकल के आ रही है, जो डिलीवरी करेगा, जो परफॉर्मेंस करेगा, आप कर रही हैं, तो आप एक तरीके से ब्लैकमेल तो नहीं लेकिन बार्गेन तो जरूर करेंगी कि आपको आपको सीटें और मिले। नहीं, आप क्यों नहीं चाहेंगे कि आपको सीटें और मिले? अभी दो हैं, कितनी सीट चाहिए आपको लोकसभा में?
देखिए, ऐसा है, हम समग्र उन्नति में विश्वास रखते हैं और प्रधानमंत्री जी हम लोगों के नेता हैं। प्रधानमंत्री जी की लोकप्रियता पूरे देश में है और हमारा ये संकल्प है कि देश में तीसरी बार फिर मोदी जी के नेतृत्व में सरकार बने। उसमें अपना दल भी अपना योगदान निरंतर दे रहा है। और जहां तक पार्टी के विस्तार की बात है, सीटों की संख्या की बात है, हमारा पहला एजेंडा ये है कि एनडीए गठबंधन जहां से भी लड़े हमारा प्रत्याशी जीत कर आए, चाहे वो अपना दल का प्रत्याशी हो, चाहे वो भाजपा का हो, चाहे वो हमारे राजभर जी की पार्टी का हो या संजय निषाद जी की पार्टी का हो। जो भी प्रत्याशी हमारा एनडीए गठबंधन चारों झंडे साथ लेके चल रहा है वो जीत कर आना चाहिए। हम एनडीए की मजबूती के लिए और समग्र उन्नति के लिए संकल्पित हैं। दूसरी बात, सीटों की संख्या को लेकर फिलहाल कोई चर्चा अभी हुई नहीं है। सही समय आने पर इसकी चर्चा भी हो जाएगी और चुनाव में बेहतर परिणाम हो इसके लिए अपना दल निरंतर अपनी संगठनात्मक गतिविधियों को आगे बढ़ा रहा है। प्रत्येक मंडल में हमारी बड़ी-बड़ी जनसभाएं हो रही हैं और आम जन, जनमानस का एक बढ़ता हुआ विश्वास और उत्साह अपना दल के प्रति निरंतर नजर आ रहा है।
अनुप्रिया जी, जब दो सांसद के तौर पर जब आप इतना ज्यादा काम कर सकती हैं तो पांच सांसद, दस सांसद से और ज्यादा काम कर सकती हैं, एनडीए को और मजबूत कर सकती हैं। क्योंकि देखिए ये बात सच है कि बिना क्षेत्रीय दलों के सहयोग के नैया पार होनी नहीं है। ये आपको भी पता है, जो जाति समीकरण आप चार प्रतिशत हैं उत्तर प्रदेश में कम्युनिटी आपकी, तो और आपको इतना तवज्जो दी जाती है, आप काम भी बहुत कर रही हैं, तो कुछ तो मन में मन में बात होगी अनुप्रिया पटेल के कि भाई अब थोड़ी और संख्या बढ़ानी चाहिए, तभी हम और आपके साथ करें। नहीं, आप क्यों नहीं चाहेंगे कि आपको आपको बड़ा बड़ा कैनवस आपका बने और ज्यादा अच्छे तरीके से आप मजबूत कर सके?
देखिए ऐसा है, जब एक बड़ा गठबंधन बनता है, देखिए कोई भी
बीजेपी ही आपको मजबूत क्यों करे, आप भी बीजेपी को मजबूत करिए।
नहीं, पहले तो इसी बात से मैं शुरू कर देती हूं कि बीजेपी हमें मजबूत करे, हम बीजेपी को मजबूत करें, दोनों एक दूसरे को मजबूत कर रहे हैं। चार इलेक्शन से हम साथ हैं, 2014 से हम साथ हैं, 2024 10 साल से हम साथ हैं। भारतीय जनता पार्टी अपना दल को मजबूती प्रदान कर रही है, अपना दल भारतीय जनता पार्टी को मजबूती प्रदान कर रहा है। जब हम पॉलिटिकल अलायंस बनाते हैं तो दोनों को एक दूसरे की आवश्यकता होती है और दोनों अपनी ताकत मिलाकर एक साझा ताकत बनाते हैं और उस साझा ताकत के बड़े परिणाम आते हैं। तो गठबंधन में हमारे एनडीए में जितने भी दल हैं, चाहे वो मेरी पार्टी हो, भारतीय जनता पार्टी हो या हमारे अन्य दो सहयोगी हो, मैं सबके लिए कहना चाह रही हूँ कि सबका अपना कंट्रीब्यूशन है और सबके कंट्रीब्यूशन से, सबके योगदान से ही एक बड़ी तस्वीर निकल के आती है और बेहतरीन परिणाम निकल के आते हैं। हमारी पार्टी हर पार्टी विस्तार करना चाहती है और निरंतर चुनावी परिणाम लाने के लिए जो तैयारी जमीन पर जरूरी होती है, फिलहाल हम उसमें लगे हुए हैं। और कितनी सीटों पर लड़ना है, कैसे लड़ना है, किसको लड़ना है, ये बड़े आंतरिक फैसले होते हैं। भारतीय जनता पार्टी, मैं फिर कह रही हूँ, एक बड़े भाई की भूमिका में है और हमारे गठबंधन में एक बहुत स्मूथनेस भी है। हम सही समय पर इसका फैसला भी कर लेंगे, लेकिन हमारा लक्ष्य एक ही है कि एनडीए का हर कैंडिडेट जीतना चाहिए और तीसरी बार हमारी सरकार की हैट्रिक लगनी चाहिए।
मतलब आपको भी मोदी के गारंटी पर ही भरोसा है कि मोदी की गारंटी है तभी सब कुछ ठीक होगा?
देखिए, ऐसा है, गारंटी देने का साहस कितने लीडर्स में होता है। हम अगर ये गारंटी दे रहे हैं आम जनमानस को, नहीं, हमारी गारंटी हमारी सरकार की ये है कि देश में हर गरीब को जो जिसके पास सर पे पक्की छत नहीं है उसको पक्की छत देंगे, शुद्ध पीने का जल देंगे, बेहतर स्वास्थ्य की गारंटी देंगे, बैंक में एक्सेस देंगे, एक स्वस्थ ईंधन के जरिए बेहतर जीवन देंगे।
तो क्या है गारंटी मोदी की ये? मतलब किस
तो हमारी गारंटी इस देश की गरीब जनमानस को उनकी मूलभूत आवश्यकताओं की पूर्ति की है और इसके परिणाम निकल के आ रहे हैं। आज देश में जिस तरीके से पिछले दो कार्यकाल में गरीब कल्याण की योजनाएं आगे बढ़ी, साढ़े तेरह करोड़ गरीब गरीबी रेखा से निकल के बाहर आए। गरीबी उन्मूलन के नारे बहुत दिए जाते रहे, लेकिन कितने गरीब गरीबी रेखा के बाहर आए? तो हमारी जो सरकार है वो इस बात की गारंटी दे रही है कि मूलभूत आवश्यकताओं से कोई वंचित नहीं रहेगा। एक देश जो आजादी के पिछहत्तर वर्षों का सफर पूरा कर चुका है, वहां किसी भी, कोई भी नागरिक ऐसा नहीं होना चाहिए जिसके पास भोजन ना हो, पीने को शुद्ध जल ना हो, बिजली का कनेक्शन ना हो, स्वास्थ्य की उसके पास सुविधा ना हो। ऐसा तो कोई दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र तो कम से कम इस ढर्रे पर नहीं चल सकता। यही हमारी गारंटी है और ये किसी भी वेलफेयर स्टेट में एक सरकार की, एक जिम्मेदार और संवेदनशील सरकार की ये गारंटी होनी भी चाहिए। ये आपका मॉरल ड्यूटी है, ये आपका नैतिक कर्तव्य है।
अच्छा अनुप्रिया जी, एक मुद्दा चल रहा है जाति जनगणना का। कहा जाता है कि मतलब भाजपा से इतर आप खड़ी हैं और आप कहती हैं कि सपोर्ट खुल के कर रही हैं, कई बार आपके बयान भी कि जाति जनगणना होना चाहिए। बीजेपी इसका विरोध तो नहीं करती, लेकिन शायद समर्थन भी नहीं कर रही। आरएसएस के एक कोई प्रांत के कोई पदाधिकारी हैं महाराष्ट्र विदर्भ में, कल उनका बयान मैं सुन रहा था कि इससे समाज में बिखराव होगा, वैमनस्य पैदा का इस होगा, इस तरह की बात उन्होंने की। तो जाति जनगणना पर आपका रुख क्या है, क्यों जरूरी है?
देखिए, मेरी पार्टी अपना दल का पक्ष मैं स्पष्ट रूप से हर मंच पे कह चुकी हूं। हम जातीय जनगणना के पक्षधर हैं। देश में कास्ट सेंसस होनी चाहिए। देश की सामाजिक संरचना का आधार हमारी जाति व्यवस्था है। विभिन्न जातियों के लोग मिलकर इस देश में रहते आए हैं, पूरे भाईचारे के भाव से रहते आए हैं और सबकी क्या संख्या है ये स्पष्ट रूप से प्रामाणिक आंकड़े देश को जानने का अधिकार है। और उसके बाद हमारे विकास की मुख्य धारा में कौन से ऐसे हमारे समाज की जातियां हैं, कौन से ऐसे वर्ग हैं जो पीछे छूट गए हैं, सरकारी योजनाओं को उनके अनुरूप हमें ढालने की भी आवश्यकता है। मैं तो स्पष्ट रूप से इस बात को कह रही हूं, जैसे हमारी अलग-अलग भाषाएं हैं फिर भी हमारे उन भाषाओं के बीच में देश की एकता है। हमारा अलग-अलग खान पान, रहन सहन, परंपराएं, संस्कृति, तीज त्योहार, इतनी विविधताओं के बीच एकता है, तो अलग-अलग जातियों के बीच में भी एकता है। और इसलिए यदि कोई भी व्यक्ति ये बात कहता है कि जातीय जनगणना होने से देश खंडित हो जाएगा, तो मैं इससे सहमत नहीं हूं। अगर अलग-अलग भाषाओं के रहते ये देश खंडित नहीं हो सकता, अलग-अलग खान पान, रहन सहन, तीज त्योहार के रहते ये देश एक रह सकता है, तो अलग-अलग जातियों के रहते ये देश हमेशा एक रहा है, एक है, एक रहेगा। और हमें उन दबी कुचली जातियों के साथ यदि न्याय करना है तो हमें उनकी स्पष्ट जो आंकड़े हैं वो देश के सामने लाने चाहिए।
इंडिया गठबंधन की बैठकें हुई, नीतीश कुमार, मैं दूसरी सवाल ये पूछना, नीतीश कुमार बनारस में एक कार्यक्रम करना चाहते हैं। बनारस में यानी कि पूर्वांचल, वो जिस कम्युनिटी से आते हैं, जिस तो ऐसा लगता है कि वो कल्टीवेट करना चाहते हैं पूर्वांचल में, बिहार से सटा हुआ है। आपको क्या लगता है कि क्या असर डालेंगे बना, मतलब वोट बैंक में सेंध मारेंगे?
देखिए
कुछ तो घबराहट आप लोगों को हो रही होगी।
देखिए, लोकतंत्र है, कोई भी पार्टी, कोई भी नेता, कोई भी राजनीतिक व्यक्ति कहीं भी अपने पार्टी के विस्तार के लिए, अपनी विचारों की अभिव्यक्ति के लिए, अपने पार्टी के कार्यक्रम के लिए, चुनाव लड़ने के लिए स्वतंत्र है। पूरे देश में अपना दल भी चाहे तो हम महाराष्ट्र भी जा सकते हैं, हम बिहार भी जा सकते हैं। ये स्वतंत्रता हर पार्टी को है, हर नेता को है, हर राजनीतिक कार्यकर्ता को है।
नहीं तो
लेकिन उत्तर प्रदेश के अंदर मैं इतना ही कहूंगी कि पहले भी आ, उनकी पार्टी ने चुनाव लड़े हैं, परिणाम क्या है आपको पता है। तो मैं तो इतना ही कहूंगी कि जो भी पार्टी यहां आना चाहती है, ये देश किसी को कहीं भी जाने से रोकता नहीं है, सबका स्वागत है। उत्तर प्रदेश की जनता को और मतदाता को पता है ईवीएम का बटन कहां दबना है।
जिस तरीके से अपना दल का परफॉर्मेंस हो रहा है, आपका हो रहा है, जरूर आपको akhilesh yadav ने भी अप्रोच किया होगा, नीतीश कुमार ने भी अप्रोच किया होगा, भाई कि हमारी तरफ आ जाओ, हमें मदद कर दो, कुछ ऐसा हुआ है क्या?
<laughs> देखिए, ऐसा है, हम एनडीए के, एनडीए के घटक हैं, एनडीए के साथ हैं।
भाई डिमांड तो है आपकी बहुत,
एनडीए तीसरी बार हैट्रिक मारे, इसके प्रति हम संकल्पित हैं।
मतलब किसी ने आपको पूछा नहीं?
देखिए, मैंने फिर कह दिया कि हम एनडीए के घटक हैं, एनडीए के तीसरी बार हैट्रिक के हम समर्थक हैं। उसके लिए हम अपने गठबंधन को मजबूत करने के लिए काम कर रहे हैं और मैं पूरे गारंटी के साथ आपको कह रही हूं कि इस देश में तीसरी बार मोदी जी के नेतृत्व में हैट्रिक लगने जा रही है।
दो आखिरी छोटे-छोटे सवाल। अगर नीतीश कुमार बनारस में आते हैं, पूर्वांचल में, कोई आप लोगों को तकलीफ, कोई चुनौती, कोई डर लगता है?
मैंने तो पहले ही कह दिया कि हमें किसी से कोई भय नहीं है।
नीतीश
इस देश में सबको स्वतंत्रता है, अपने पार्टी के
भाई 28 पार्टी एक साथ आएगी तो डेंट तो मारेगी कुछ।
सबका स्वागत है, सब आइए, सबका स्वागत है और सबको अपनी पार्टी, अपने गठबंधन का विस्तार करने का अधिकार है। एनडीए भी तो पूरे देश में लड़ रहा है, कहीं हम सहयोगी हैं, कहीं कोई और सहयोगी है। देखिए, हमें अपने काम पे भरोसा है, हमें अपनी नीतियों, योजनाओं, कार्यक्रमों पर भरोसा है। जनता के बीच में जिस तरीके से हम जमीन पर बने रहे हैं, जितने बड़े स्तर पे इस देश में विकास की परियोजनाएं आगे बढ़ी हैं, लोगों के जीवन में आज एक बदलाव है और जमीन पर आप तो सब मीडिया के साथी हैं, जमीन पर क्या पल्स है उसको आप भांप लेते हैं। तो लोगों के अंदर एक विश्वास का भाव है, उन्हें लगता है, एक उम्मीद की किरण नजर आती है कि इतना कुछ हमें मिला है, आगे भी बहुत कुछ मिल सकता है, हमारा जीवन बदल सकता है। और जनता का विश्वास ही हमारी ताकत है, वही हमारा, अ, हमारी शक्ति है और उसके आधार पे ही मैं कह रही हूँ सबका स्वागत है, सब आए।
एक, एक आखिरी सवाल, संजीदा सवाल है। आप भारत सरकार में मंत्री हैं, खुद बहुत पढ़ी लिखी हैं, पूर्वांचल से आती हैं, मैं भी पूर्वांचल से आता हूँ। रोजगार एक ऐसी बड़ी समस्या है, आ, तो उसको एड्रेस कैसे किया है आपकी पार्टी ने, बीजेपी ने? देखिए, कानून व्यवस्था उत्तर प्रदेश में एक बहुत बड़ी समस्या थी, वो एड्रेस हो चुकी है। कैसे रोजगार मिले, कैसे काम मिले, ऐसा कौन सा ऐसा काम आप लोगों ने ऐसा ब-, बढ़िया किया है जिसको लेकर के आप दोबारा पब्लिक के बीच में जाएंगे या नहीं भी जाएंगे पब्लिक उसको अप्रिशिएट करे? कुछ ऐसे काम है मजबूत जिससे कि
देखिए, मैं सबसे पहले जब रोजगार का सवाल आपने उठाया है तो मैं आपको कहूंगी कि हमारी सरकार एक ऐसी सरकार है जिसने अब यहां फिर गारंटी वाली बात आ गई। हमारी सरकार ने गारंटी दी एक साल के अंदर मिशन मोड पर हम रोजगार की नियुक्तियां देंगे, रोजगार मेलों का आयोजन हुआ और हमने 10 लाख सरकारी नौकरी इस वर्ष दिसंबर चल रहा है, दिसंबर 2023 तक हमने कहा कि हम 10 लाख सरकारी नौकरियों के नियुक्ति पत्र सौंप देंगे और हमने सौंप दिए, हम लगभग अपने लक्ष्य के करीब पहुंच गए हैं।
अनुप्रिया जी, पिछड़ा इलाका जो पूर्वांचल हमारा है, उधर कुछ हुआ है?
ये इतना बड़ा वादा, इतना बड़ा वादा नहीं, बहुत सारे ये नियुक्ति पत्र एक एक रोजगार मेला में मैं स्वयं जाती हूँ, साठ हजार, सत्तर हजार लोगों को एक एक साथ पूरे देश में नियुक्ति पत्र दिए जाते हैं। कितने बच्चे तो मेरे पूर्वांचल के होते हैं, कोई कहता मैं इलाहाबाद का हूं, कोई कहता बनारस का हूं, कोई कहता देवरिया का हूं, कोई कहता मिर्जापुर का हूं, मिल जाते हैं। कहां कहां तक, मुंबई तक मुझे लोग मिले हैं जिनको नियुक्ति पत्र मिल रहे हैं। तो सरकारी मंत्रालयों में, सरकारी विभागों में जो इतनी पेंडेंसीज थी उसको क्लियर करने का हमारी सरकार ने एक संकल्प लिया। 10 लाख सरकारी नौकरियां एक साल के अंदर, इतना बड़ा कमिटमेंट हमारी सरकार ने पूरा करके दिखाया है।
बहुत बहुत धन्यवाद। तो अनुप्रिया पटेल अपना दल की राष्ट्रीय अध्यक्ष, जो एक मजबूत सहयोगी दल है, इनका कहना है कि परफॉर्मेंस और डिलीवरी के दम पर तीसरी बार फिर से मोदी सरकार बनेगी और चाहे इंडिया गठबंधन हो या दूसरे विपक्षी दल जो भी हो, आए, उनका स्वागत है। उत्तर प्रदेश में आए, बनारस में आए, लेकिन किसी की दाल गलने वाली नहीं है। कैमरामैन अजय के साथ प्रशांत देव, News24 दिल्ली।